तो पोको का एम थीरी ठीक है इसमें नो सर्विस है यहाँ पर देख सकते हैं सीम काड लगा हुआ है एटल का लेकिन यहाँ पर नेटवर्क नहीं है ठीक है अब यहाँ पर हमें पहले चेक करना क्या है वो मैं आपको दिखाता हूँ चैनल पर नहीं हो तो अपली चैनल को सब् अब इसका मतलब यह है कि 4G IC हमारा डैमेज हो चुका है ठीक है तो बस आपको भीसी चैतर तेतालिस आपको रिप्लेस करना है इसमें ठीक है मदर बोट को बाहर निकालते हैं आपको आमने चेक करने का तरीका दिखा दिया है यहाँ पर ठीक है ज्यादा इधर उदर आपको भीसी चैतर तेतालिस रिप्लेस करना है यहाँ पर थोड़ा कट लगाई है और इस तरीके से इसको बाहर कर देजिए ठीक है इतना से ही कट करने से आपका काम हो जाएगा ज्यादा आपको कट नहीं करना है नाइन पावर और यह पोको एम थिरी एक ही बोर्ड होता है अब इसको हमें चेन कर देना है ठीक है यह हमारे पास दूसरा आइसी है दोस्तों भीसी चैतर तेतालिस इसको हम लगाएंगे यहां ठीक है इसको हमें बाहर कर लेना है ठीक है इसको हमने बाहर कर दिया है इसको करते हैं यह हमारे पास दूसरा ठीक है पास कर से फक्ते हैं तरह इसको हमें दोस्तों लगा देना आया आए चलिए यह लग गया है ठीक है इसको ठंडा होने देते हैं उसके बाद चेक कर देखे लिखेंगे इसको थोड़ा क्लीन कर लेते हैं दोस्तों बस इतना सा काम है आपको और यहां पे कर देना है अची तरीके से यह लग गया है ठीक है चलिए तो लगवक ठंडा हो चुका है यह अब यहां पे हम चेक करते हैं दोस्तों कि हमारा जो नेटवर्क है वो सही हुआ या नहीं हुआ है कि यहां पे सीम कार्ट लगाते हैं और फोन को अन करते हैं तो यहां पे एयर टेल हमारा आ गया है लिखके यहां पे दिखाते हैं आपको यहां पे देख सकते हैं अब यह अंटीना जो पैनल होता है इसमें होता है तो इसको हम थोड़ा लगाते हैं ठीक है अब यहां पे यह है मारा फूल नेटवर्क हो गया यहां पे देख सकते हैं दोस्तों तो फूल नेटवर्क हो गया जो अंटीना पैनल होता है उसको लगाते ही तो वीडियो के ज़्यादा सेर कर दीजेगा लाइक कर दीजेगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजेगा बस आपको सिंपल सा तरीका मुने बताया है वह हिन जे भारत